एसेजी अस्पताल से विवात कानाता खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा आज एसेजी अस्पताल के कोवीड वार्ड में काम करने वाले कॉंट्रा के कर्मियों को किसी भी नौटिस के बिना काम से बर्खास करने पर माहौल गरमाया था बीते दो महिने से वेतन नहीं मिलने पर इन कर्मियों ने जिला कलेक्टर से गुहार लगाई थी तब आज अचानक जब ये कॉंट्रा के कर्मी सुबह अपने काम पर पहुँचे तो उन्हें बर्खास किये जाने की बात कह दी गई एक जानकारी के मताबिक कॉरोना काल में कोवीड अस्पताल के लिए करीबन एक हजार कर्मियों की कॉंट्राक पर भरती की गई थी जिन में से अब तक 600 कर्मियों को अपने काम से धीरे धीरे करकर बर्खास कर दिया गया तब आज इन सभी कॉंट्राक के कर्मियों ने अपने बकाया वेतन देने की मांग की थी और साथ में अपनी नौकरी सुरक्षा की भी मांग की थी इसको लेकर आज से अस्पताल के कॉवीड हॉस्पिटल के सामने ही इन सभी कर्मचारियों ने हला बोल किया था कि विरोध हमारो यहोग जे साहेब की रावेत हमुझव आज अमारी नौकरी पर आवेला आमने, हम्हे आपको इट स्रेक्षन मां काम करें जे हे माहरो लेट बोल जे द्याविता मुझे आजरी पूरा हो आईया तो अमारा जमाधार साहीब यहूं कि दूजे के कोई ना पड़ी चे के कोई ना माना सोने लेवा नहीं कोई नो कॉट्राक्ट पूरो थाई गयल छे तो सुधाय कोड़ो ना पती गवेवा चे बेब्ब्य महीना नो पेला थी पग अब खबरो से लगातार अपडेट रहना हुआ असान बी आरजी न्यूज आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाइल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरो से लगातार जुडे रहें